हे गाइस, जय हिंद। स्वागत है आपका Agri Mantra यूट्यूब चैनल पर और मैं हूं आपका दोस्त संजय विश्वकर्मा। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बिग Agriculture Jobs के बारे में। पोस्ट का नाम है मैनेजमेंट ट्रेनी। सारा कुछ डिटेल हम इस वीडियो में जानने वाले हैं कि इसके लिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या मांगा गया है, एज लिमिट क्या है, सैलरी क्या रहने वाली है, एग्जाम पैटर्न क्या है, आवेदन करने की लास्ट डेट क्या है और आवेदन का शुल्क क्या है। सारा कुछ डिटेल वन बाई वन करके इस वीडियो में हम बताएंगे। आपको इस वीडियो के साथ आखिरी तक बने रहना है। इस वीडियो के लिंक को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है Agriculture Insurance Company of India Limited, short में इसको AIC के नाम से भी हम जानते हैं। तो इसकी सारी कुछ डिटेल हम समझें। सबसे पहले यहाँ पर 30 पोस्ट आई हुई है जो कि मैनेजमेंट ट्रेनीज के नाम से है और यहाँ पर जो है एग्रीकल्चर साइंस से ये रिलेटेड है, जिसको आगे हम जानने वाले हैं। तो यहाँ पर हम सबसे पहले कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करेंगे तो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन और पेमेंट ऑफ फीस, यानी कि रजिस्ट्रेशन और फीस पेमेंट की जो लास्ट डेट है वो है 13 दिसंबर 2021, यानी कि 23 नवंबर से यहाँ पर फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं जो कि 13 दिसंबर 2021 तक रहेंगे। तो 23 नवंबर से 13 दिसंबर तक के बीच में आप यहाँ पर रजिस्ट्रेशन और ऑनलाइन फ़ी यानी कि आवेदन कर पाएंगे। एग्ज़ाम की बात करेंगे तो जिसका जो ऑनलाइन एग्ज़ाम है वो अभी जनवरी 2022 माना गया है, ये टेंटेटिव है, लेकिन फ़िलहाल आप इसी को फाइनल समझिए, आगे कुछ चेंजेस होंगे तो आपको फिर बता दिया जाएगा। और एग्ज़ाम डेट के 10 दिन पहले जो है इसका एडमिट कार्ड रिलीज़ कर दिया जाएगा। बाकी आगे हम बात करेंगे जो मैनेजमेंट ट्रेनी की पोस्ट है टोटल 30 है, इसका यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन आप कैटेगरी के हिसाब से चेक कर पाएंगे। 30 पोस्ट यहाँ पर हैं जो कि एग्रीकल्चर के लिए ही आई हुई हैं। बाकी यहाँ पर कुछ टर्म्स एंड कंडीशन है ट्रेनिंग एंड प्रोबेशन की, तो मैनेजमेंट ट्रेनिंग की ये डिटेल दे रखी है जिसको आप यहाँ पर देख सकते हैं, समझ सकते हैं। जो इम्पोर्टेंट बात है उसको हम यहाँ पर कवर करते चल रहे हैं। बाकी फिर ये सर्विस कंडीशन के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन है। फिर मैनेजमेंट ट्रेनिंग का जो है गारंटी बॉन्ड की यहाँ पर बात हो रही है, तो minimum period of 4 years including probation period, ये यहाँ पर ऐसा कुछ इन्फॉर्मेशन है तो इसको आप देख लीजिएगा। बाकी यहाँ पर हम बात करें सैलरी की, मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पर अगर हम सैलरी की बात करेंगे तो यहाँ पर जो है मैनेजमेंट ट्रेनिंग के लिए यहाँ पर आपका चालीस हज़ार रुपये प्रति महीने फर्स्ट ईयर सैलरी रहेगी और बयालीस हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति महीने आपकी सेकेंड ईयर सैलरी रहेगी। यानी कि आप ये मान के चलिए कि चालीस हज़ार प्लस प्रति महीने आपको यहाँ पर सैलरी मिलने वाली है, जो कि काफ़ी अच्छी यहाँ पर सैलरी दी जाएगी। आप में से जो भी FSSAI exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपके लिए एक गुड न्यूज़ है कि ऑलिव बोर्ड आपके लिए लाया है free all India scholarship test. ये फ्री टेस्ट 27 नवंबर 12 AM से स्टार्ट हो चुका है, जो आज शाम 7 PM तक अवेलेबल रहेगा। ये अपॉर्चुनिटी हाथ से मत जाने दीजिएगा अगर आप FSSAI के लिए सीरियस हैं तो।
आज ही टेस्ट के लिए रजिस्टर करें, आपके पास मौका है 50% तक स्कॉलरशिप जीतने का। इस टेस्ट की नेशनल रैंकिंग भी आप देख पाएंगे। ये एकदम फ्री है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। बाकी आगे अगर हम बात करें एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की यहाँ पर, तो इसके लिए जो लिमिट रखी गई है, मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की जो डेट रखी गई है वो एक ग्यारह दो हज़ार इक्कीस यहाँ पर रखी गई है, यानी कि इस डेट तक अगर आपके पास कोई क्वालिफिकेशन कंप्लीट है तो आप यहाँ पर एलिजिबल रहोगे। ये कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है परसेंटेज से रिलेटेड, जिनको आप यहाँ पर देख सकते हैं, पढ़ लीजिएगा इनको। बाकी आगे हम इंपॉर्टेंट बात करें एग्रीकल्चर साइंसेस की, यहाँ पर डिसिप्लिन की अगर हम बात करेंगे, जो कि ग्रुप ए और कोड नंबर एक यहाँ पर है। यहाँ पर ग्रेजुएशन या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से होना चाहिए। बात करें तो बीएससी एग्रीकल्चर या फिर उसके बाद बात करें BSc horticulture, BE, BTech in agriculture engineering with sixty percent marks या फिर S C S T candidates के 55% मार्क्स होंगे तब भी वो एलिजिबल यहाँ पर रहने वाले हैं। और MSc agriculture with sixty percent marks, S C S T के लिए 55% मार्क्स यहाँ पर होना चाहिए। यानी कि यहाँ पर बीएससी एग्रीकल्चर वाले भी कैंडिडेट एलिजिबल हैं जिनकी डिग्री कंप्लीट है, BSc horticulture, BTech in agriculture और इसके साथ एमएससी भी इन एग्रीकल्चर यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। तो काफ़ी अच्छी बात है, यहाँ पर आपको चालीस हज़ार प्लस प्रति महीने यहाँ पर आपको सैलरी मिलने वाली है, जो कि काफ़ी अच्छी सैलरी यहाँ पर दी जा रही है। एज लिमिट की बात करें, आयु सीमा की बात करेंगे तो ये जो स्टैंडर्ड सेट किया गया है एक ग्यारह दो हज़ार इक्कीस से सेट किया गया है। मिनिमम एज लिमिट इक्कीस साल, मैक्सिमम तीस साल। बाकी बात करें कुछ रिलैक्सेशन की तो आप यहाँ पर देख सकते हैं एस सी एस टी के लिए पाँच साल का रिलैक्सेशन है, ओ बी सी के लिए तीन साल का है और सारी डिटेल आप चेक कर सकते हैं। फिर यहाँ पर कुछ और इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जिसको आप यहाँ पर देख लीजिएगा। आगे हम और इम्पोर्टेंट बात करें, जैसे कि सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो यहाँ पर एक ऑनलाइन एग्ज़ाम रहेगा आपका, जो कि ऑब्जेक्टिव एंड डिस्क्रिप्टिव टाइप का रहेगा। टोटल 150 यहाँ पर मार्क्स रहेंगे, नंबर रहेंगे, जो कि आपको 150 मिनट या ढाई घंटे यहाँ पर आपको ड्यूरेशन मिलेगा। और यहाँ पर अगर हम बात करेंगे minimum qualifying marks in online examination तो 60% for general OBC and EWS, जबकि एस सी एस टी के लिए 55% मार्क्स मार्क्स यानी नंबर यहाँ पर जो है आपके क्वालिफाइंग है। बाकी यहाँ पर अगर हम बात करें मैनेजमेंट ट्रेनिंग की, यहाँ पर सभी डिसिप्लिन की अगर हम बात करें तो पहला जो है टेस्ट ऑफ रीजनिंग, यानी कि रीजनिंग सब्जेक्ट्स जो कि ऑब्जेक्टिव टाइप यहाँ पर क्वेश्चन रहेंगे, 25 मार्क्स नंबर का यहाँ पर क्वेश्चन रहेंगे, 25 क्वेश्चन 25 नंबर के, हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में आप इसको अटेंड कर सकते हैं। फिर आगे हमारा English objective type question, 20 question 20 marks इंग्लिश, फिर जनरल अवेयरनेस के बीस क्वेश्चन रहेंगे बीस नंबर के, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड कंप्यूटर लिटरेसी के पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस मार्क्स के। फिर उसके बाद जो प्रोफेशनल टेस्ट है, यानी कि यहाँ पर जो है अपना प्रोफेशनल नॉलेज है, जो एग्रीकल्चर है उससे संबंधित यहाँ पर क्वेश्चन रहेंगे, ये भी ऑब्जेक्टिव टाइप के रहेंगे, पैंतीस क्वेश्चन रहेंगे, ये भी पैंतीस नंबर के रहेंगे। इसके लिए आपका तीस मिनट समय यहाँ पर मिलेगा। बाकी हमने यहाँ पर ऊपर जाना वन टू थ्री और फोर में हमने जो जाना इंग्लिश, रीजनिंग, जनरल एप्टीट्यूड और जनरल अवेयरनेस, ये जो है इसके लिए आपका सेवेंटी फाइव मिनट्स मार्क्स नंबर यहाँ पर टाइम दिया जाएगा, पचहत्तर मिनट यहाँ पर समय दिया जाएगा। बाकी प्रोफेशनल नॉलेज के लिए यहाँ पर तीस मिनट समय दिया जाएगा। बाकी जो आपका डिस्क्रिप्टिव है इंग्लिश टेस्ट ऐसे, तो इसके लिए आपको पैंतालीस मिनट यहाँ पर समय मिलेगा। तो सिंगल एग्ज़ाम है, अलग-अलग जो यहाँ पर फेज थे, क्वेश्चन पैटर्न था, सब्जेक्ट को हमने यहाँ पर समझ लिया है। और यहाँ पर बात करें तो आपका वन फोर्थ यहाँ पर जो है नेगेटिव मार्किंग भी है, तो ये बात का भी आपको ध्यान रखना है। बाकी फिर यहाँ पर हम बात करेंगे इंटरव्यू के बारे में, तो यहाँ पर मैक्सिमम इंटरव्यू के मार्क्स जो हैं यहाँ पर पचास हैं, यानी कि जो भी ऑनलाइन एग्जाम देंगे उसमें जो शॉर्ट लिस्ट होंगे फिर उनको इंटरव्यू के लिए भी बुलाया जाएगा। मैक्सिमम जो इंटरव्यू का नंबर है वो यहाँ पर पचास नंबर यहाँ पर रखा गया है। और अगर इनकी ऑफिशियल वेबसाइट की हम बात करें और सारी जानकारी के लिए आप यहाँ पर विजिट कर सकते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट है W W W dot A I C of India dot com, ये इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पर आप विजिट कर सकते हैं और सारी इन्फॉर्मेशन के लिए। यहाँ पर फिर सिलेक्शन से जुड़ा हुआ कुछ इंपॉर्टेंट बातों को यहाँ पर बताया गया, तो इनको आप ध्यान से देख लीजिएगा। आगे अगर हम बात करें सेंटर्स फॉर ऑनलाइन एग्जामिनेशन, यानी कि ये जो है टेंटेटिव लिस्ट है, आगे पीछे यहाँ पर और सेंटर्स को ऐड किया जा सकता है, लेकिन अभी आप इसको फाइनल मानिए। यहाँ पर अगर हम स्टेट के हिसाब से बात करेंगे तो जो है आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, असम, बिहार, चंडीगढ़, ये जितने भी जो स्टेट्स हैं इनके जो मेजर सिटीज़ हैं यहाँ पर आपके जो है ऑनलाइन एग्ज़ाम सेंटर रहेंगे, जिसको आप यहाँ पर देख सकते हैं। टोटल यहाँ पर आपके ट्वेंटी फोर स्टेट, यूटी और एनसीआर रीजन हो गए। जैसे हरियाणा की बात करेंगे तो फरीदाबाद, गुड़गांव और करनाल यहाँ पर आपका एग्जाम सेंटर रहेगा। मिजोरम की बात करेंगे तो इजवाल, ओडिशा की बात करें भुवनेश्वर और बहरामपुर, मतलब ये सब जो हैं सेंटर हैं और ये इनके स्टेट के नाम हो गए। तो आप अपनी सुविधा के अनुसार यहाँ पर चॉइस कर सकते हैं। बाकी के बची हुई यहाँ पर राजस्थान, सिक्किम, तमिलनाडु, तेलंगाना, त्रिपुरा, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और पश्चिम बंगाल की ये जो मेजर शहर हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये आपके जो हैं ऑनलाइन एग्ज़ाम के सेंटर यहाँ पर रहने वाले हैं। और इम्पोर्टेंट बात की अगर हम यहाँ पर बात करेंगे तो सबसे इम्पोर्टेंट बात यहाँ पर आवेदन शुल्क की अगर हम बात करें तो S C S T P W B D candidates के लिए यहाँ पर दो सौ रुपये आपका जो है इंटीमेशन चार्ज केवल है, यहाँ पर दो सौ रुपये इंटीमेशन चार्ज देना है। और बाकी जितने भी अदर कैटेगरीज के स्टूडेंट बचे हैं उनके लिए जो है यहाँ पर एक हज़ार रुपये आपको यहाँ पर आवेदन शुल्क देना होगा। तो ये हो गई आपकी आवेदन शुल्क की बात, लास्ट डेट की बात हमने कर ली है, तेरह दिसंबर 2021 तक आप यहाँ पर आवेदन कर पाएंगे। उससे पहले ही कर दीजिएगा अगर आप इंटरेस्टेड हैं और एलिजिबल हैं तो। बाकी ऑफिशियल वेबसाइट की हमने बात कर ली है, A I C of India dot com, यहाँ पर आप विजिट कर सकते हैं और सारी इन्फॉर्मेशन के लिए। बाकी फिर यहाँ पर कैसे आपको अप्लाई करना है, रजिस्ट्रेशन करना है, तो यहाँ पर ये प्रोसेस को समझाया गया है, तो इसको आप देख लीजिएगा और ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन इसको भी आप चेक कर लीजिएगा। बाकी फ़ोटोग्राफ से रिलेटेड कुछ पॉइंट्स यहाँ पर दे रखे हैं, उसके साइज़ के बारे में, उसके डायमेंशंस के बारे में, तो इसको आप देख लीजिएगा। फिर यहाँ पर इंपॉर्टेंट बात है कि जो भी आप यहाँ पर साइन करेंगे वो यहाँ पर ब्लैक इंक पेन से होना चाहिए। ये बहुत माइनर मिस्टेक बच्चे करते हैं, तो इसको आप ध्यान रखिएगा एग्ज़ाम फॉर्म भरते टाइम। और आपको इस फॉर्मेट में अपना एक हैंड रिटर्न डिक्लेरेशन भी आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा और आपको अपने साइन को और हैंड रिटर्न डिक्लेरेशन को कैपिटल लेटर में नहीं टाइप करना है, इन्हें मतलब नहीं लिखना है, तो इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा। और इसको केवल आप इंग्लिश में ही टाइप करके, मतलब रिटर्न करके, हैंड रिटर्न करके आप इसको अपलोड कीजिएगा। ये चार पांच कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं जो माइनर मिस्टेक्स होती हैं, बाद में फिर ये स्टूडेंट्स को परेशानी करती हैं। ऑफिशियल वेबसाइट ये है, इस पर आप विजिट कर सकते हैं। तो गाइज़ ये थी आज की वीडियो। I hope आपको वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आप इस वीडियो का ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। वहाँ पर आपको इस वीडियो के साथ जो है ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी मिल जाएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।